Hello student, welcome to this video. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं class 12th physics के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आपकी मध्य प्रदेश बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। देखिए, मोस्ट सेलेक्टिव क्वेश्चंस देखेंगे। इस वीडियो में हम संपूर्ण 2 marker जो क्वेश्चंस हैं वो कंप्लीट कराएंगे। देखिए, इस वीडियो में मैंने आपको 50 टॉप क्वेश्चंस दिए हैं, साथ ही इनके आंसर भी बताए हैं। तो सभी प्रश्नों को आपको एक एक करके कंप्लीट कर लेना है। इस वीडियो से 14 अंक कंप्लीट होंगे यदि आप सभी प्रश्नों को कंप्लीट करके जाते हैं तो। देखिए, शत प्रतिशत प्रश्नों के पूछे जाने की संभावना है, एक भी प्रश्न को छोड़ के मत जाइएगा। MP board की संपूर्ण तैयारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जो लोग पहली बार चैनल पे आए हैं, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। ठीक है, देखिए सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए, एक कूलम आवेश को परिभाषित करो। तो एक कूलम आवेश वह आवेश है जो किसी तार में एक एम्पियर विद्युत धारा, एक एम्पियर धारा एक सेकंड तक प्रवाहित करने से उत्पन्न होता है। ठीक है, तो क्या होता है एक कूलम आवेश, तो इसको आप इस प्रकार से कर सकते हैं। अगला देखिए, विद्युत क्षेत्र रेखाओं के गुण देखिए। तो देखिए, ये रेखाएं धन आवेश से ऋण प्रारंभ होकर ऋण आवेश पर समाप्त होती हैं। ये चालक की सतह के लंबवत दिशा में निकलती हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए विद्युत आवेश के दो मूलभूत गुण लिखिए। तो देखिए क्या गुण है, आवेश को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है ना ही नष्ट किया जा सकता है। एक तो ये गुण हो गया। उसके बाद देखिए, यह विभिन्न तरीकों से विभिन्न समूह में परिलक्षित हो जाता है। विद्युत धारा से आप क्या समझते हैं, अगला प्रश्न देख लीजिए। किसी चालक के अनुप्रस्थ काट में से एक सेकंड में जितना आवेश प्रवाहित होता है उसे चालक से बहने वाली विद्युत धारा कहते हैं। इसका मात्रक क्या हो जाएगा, एम्पियर हो जाएगा। अगला देखिए, याद रखना है आपको विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है। ठीक है, प्राथमिक द्वितीयक सेल में कोई तीन अंतर लिखना है। तो देखिए, प्राथमिक सेल होता है, इन्हें पुनः आवेशित नहीं किया जा सकता है। द्वितीयक सेल को पुनः आवेशित किया जा सकता है। इनमें प्रबल धारा प्राप्त नहीं की जा सकती है, इनमें प्रबल धारा प्राप्त की जा सकती है। इनका आंतरिक प्रतिरोध अधिक होता है, इनका आंतरिक प्रतिरोध कम होता है। ठीक है, उसके बाद देखिए विद्युत सेल किसे कहते हैं, उदाहरण लिखना है। विद्युत सेल एक ऐसी युक्ति है जो रासायनिक क्रिया द्वारा किसी परिपथ में आवेश प्रवाह को लगातार बनाए रखती है। तो ये विद्युत सेल होते हैं, जैसे वोल्टीय सेल होता है, डेनियल सेल होता है, ये विद्युत सेल है। ठीक है, इलेक्ट्रिक सेल। विद्युत फ्लक्स से आप क्या समझते हैं, एसआई मात्रा क्या होता है। देखिए, किसी विद्युत विद्युत क्षेत्र में किसी पृष्ठ से अभिलंबवत दिशा में गुजरने वाली कुल विद्युत बल रेखाओं की संख्या को उस पृष्ठ से संबद्ध विद्युत फ्लक्स कहते हैं। इसे फाई से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, ये फाई होगा, हो, हो जाए होगा यहाँ पे। ठीक है, यह एक अदिश राशि है। ठीक है, विद्युत फ्लक्स कैसी है, अदिश राशि है। इसका ऐसे ही मात्रक होता है न्यूटन इंटू मीटर प्रति कूलम। विमीय सूत्र देख सकते हैं, इसी से बन, बना लेंगे आप लोग। पहले अपन न्यूटन यानी बल, M L three T minus three A minus one, इसका ये हो जाएगा क्या, विमीय सूत्र हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के कोई दो गुण लिखना है। तो देखिए, ये रेखाएं चुंबक के बाहर उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव तक तथा चुंबक के अंदर दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव तक जाती हैं तथा बंद वक्र बनाती हैं, ऐसे करके। ठीक है, बल रेखाओं के किसी भी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर परिणामी बल की दिशा को प्रदर्शित करती है, ठीक है। उसके बाद देखिए आवेश का क्वांटीकरण किसे कहते हैं, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज क्या होता है। प्रकृति में आवेश सदैव एक निश्चित न्यूनतम मान का पूर्ण गुणज होता है, इसे आवेश की क्वांटम प्रकृति या आवेश का क्वांटीकरण कहते हैं। आवेश के क्वांटीकरण सिद्धांत के अनुसार किसी वस्तु पर आवेश इलेक्ट्रॉन के आवेश का पूर्ण गुणज होता है, ठीक है ना। एक एम्पियर, एक एम्पियर को परिभाषित करना है। देखिए अनंत लंबाई के परस्पर समांतर तथा एक मीटर की दूरी पर हवा या निर्वात में रखे दो चालकों में समान धारा एक ही दिशा में बहने पर यदि आकर्षण जो बल होता है दो गुणे दस की घात माइनस सात न्यूटन प्रति मीटर होता है तो प्रत्येक धारा का मान एक एम्पियर होता है, ठीक है। समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं, जिस पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर विभव का मान समान होता है वो समविभव पृष्ठ होता है, ठीक है। पृथ्वी के विभव को शून्य माना जाता है, क्यों माना जाता है? पृथ्वी का आकार इतना बड़ा है कि उसे कुछ आवेश देने या कुछ आवेश लेने से उसके विभव में कोई अंतर नहीं होता है, इसलिए पृथ्वी के विभव को शून्य माना जाता है, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स किसे कहते हैं, अभी हमने देखा देखा था विद्युत फ्लक्स, अब चुंबकीय फ्लक्स देखिए। चुंबक क्षेत्र में स्थित किसी क्षेत्रफल से उसके तल के लंबवत गुजरने वाले कुल चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या उस क्षेत्र से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स कहलाती है। प्रदर्शित इसे प्रदर्शित कैसे कर सकते हैं, phi equal to B upon B into A, ठीक है। यहाँ पर बी विद्युत क्षेत्र चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है और ए पृष्ठ का क्षेत्रफल है और फाई जो हो जाएगा हमारा चुंबकीय फ्लक्स हो जाएगा। मात्रक तथा विमीय सूत्र देख सकते हैं, मात्रक क्या हो जाएगा, चुंबकीय फ्लक्स का ऐसे मात्रक वेबर होता है तथा सी जी एस मात्रक मैक्सवेल होता है, विमीय सूत्र M L two T minus two A minus one होता है, ठीक है। किसी चालक की विद्युत धारिता से आप क्या समझते हैं, देखिए किसी चालक की विद्युत धारिता आवेश की उस मात्रा के बराबर होती है जो उसके विभव में इकाई में वृद्धि कर दे। सूत्र के रूप में C equal to Q upon V होता है, ठीक है। ये होता है विद्युत धारिता। कभी एग्जाम्पल पूछ ले आपको ऑब्जेक्टिव में तो ये आप लोग लगाएंगे विद्युत धारिता का, इसका मात्रक फैराड होता है, ठीक है। अगला देखिए समविभव पृष्ठ की कोई दो विशेषता लिखना है तो प्रत्येक पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर विभव का मान सम, समान होता है और दो संभव पृष्ठ एक दूसरे को कभी नहीं काटते हैं, ठीक है। लॉरेंज बल किसे कहते हैं, यदि कोई आवेशित कण किसी बाह्य चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है तो उस कण पर चुंबकीय क्षेत्र के कारण उस जो एक बल लगता है उसे लॉरेंज बल कहते हैं, ठीक है। अगला देखिए अन्योन्य प्रेरण किसे कहते हैं, यदि प्राथमिक परिनालिका में प्रवाहित धारा के मान में परिवर्तन किया जाता है तो उसके समीप रखी द्वितीयक परिनालिका में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, इस घटना को अन्योन्य प्रेरण कहते हैं, ठीक है। ये आपका अन्योन्य प्रेरण हो जाएगा। फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम को लिखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। तो देख लीजिए फ्लेमिंग के दाएं हाथ के नियम के अनुसार यदि हम अपने दाएं हाथ का अंगूठा उसके पास वाली तर्जनी उंगली और बीच की उंगली तीनों को एक दूसरे के लंबवत इस प्रकार फैला लें कि तर्जनी उंगली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा तथा अंगूठा चालक की दिशा की ओर संकेत करे तो बीच वाली उंगली जो है प्रेरित धारा की दिशा दर्शाएगी। ठीक है, तो इस प्रकार से देखिए ये हाथ आपको ऐसे फैलाना है, तीनों एक दूसरे के लंबवत होंगे, बीच की उंगली और आपकी तर्जनी और आपका अंगूठा। तो जो अंगूठा है वो चालक की गति बताएगा और जो बीच की उंगली है मैग्नेटिक फील्ड यानी चुंबकीय क्षेत्र को दर्शाएगा और ये करंट को दर्शाएगा यानी विद्युत धारा को दर्शाएगा, यानी कि बीच की उंगली। ठीक है, और ये तर्जनी जो है हमारी मैग्नेटिक फील्ड को दर्शाएगी, चुंबकीय क्षेत्र को। ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, अंगूठा चालक की गति को दर्शाएगा और तर्जनी जो है चुंबकीय क्षेत्र को दर्शाएगा और बीच वाली उंगली प्रेरित धारा को दर्शाएगी। अगला देखिए, जो नाभिकीय विखंडन क्या है, न्यूक्लियर फ्यूजन क्या है। जब किसी नाभिक पर न्यूट्रॉन की बमबारी की जाती है तो पर्याप्त रूप से उत्तेजित तो यह पर्याप्त रूप से उत्तेजित हो जाता है, दो हल्के नाभिकों में विभक्त हो जाता है। इस प्रक्रिया को नाभिक विखंडन कहते हैं। गामा किरण के कोई दो उपयोग लिखिए, कैंसर तथा ट्यूमर रोग के निदान में और खाद्य पदार्थों को अधिक समय तक सुरक्षित रखने में। देखिए ये वीडियो में अभी एक बार और बना चुका था लेकिन उसमें वॉइस नहीं आई थी, तो 20-30 मिनट पूरे बर्बाद हुए थे। ठीक है, इसलिए दोबारा रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इसलिए आवाज़ आपको लग रही होगी अलग सी, क्योंकि इतना लगातार मैं अभी बोल रहा था इसलिए। ठीक है, नाभिकीय बंधन ऊर्जा को परिभाषित कीजिए। तो ये क्वेश्चन देख लीजिए, किसी नाभिक के प्रोटॉन या न्यूट्रॉन को अलग करने से, अलग करने के लिए जो ऊर्जा, ठीक है, अलग करने के लिए ऊर्जा होती है उसको नाभिकीय बंधन ऊर्जा कहते हैं। ये हो जाएगा आपका आंसर, नाभिकीय बंधन ऊर्जा। उसके बाद देखिए द्रव्यमान क्षति किसे कहते हैं। नाभिक का वास्तविक द्रव्यमान उसमें उपस्थित प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन के द्रव्यमान के योग से सदैव कम होता है। द्रव्यमान का यह अंतर द्रव्यमान क्षति कहलाता है। ठीक है, तो ये सभी क्वेश्चन अच्छे से देख लीजिए आप लोग। उसके बाद देखिए रेडियोधर्मिता क्या होती है, किसे कहते हैं रेडियोधर्मिता। किसी पदार्थ के नाभिक से स्वतः ही ऐसे अदृश्य विकिरण उत्सर्जित होते हैं जो फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करते हैं। ऐसे पदार्थ रेडियोधर्मी रेडियोएक्टिव पदार्थ कहलाते हैं तथा पदार्थ के इस गुण को रेडियोधर्मिता रेडियोएक्टिविता कहते हैं। विद्युत चुंबकीय तरंग किसे कहते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लीजिए। किसी विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत दोलनों से उत्पन्न तरंगें विद्युत चुंबकीय तरंगें कहलाती हैं। विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत दोलन से उत्पन्न जो तरंगें हैं वो कहलाती हैं चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय तरंगें कहलाती हैं। ये दोलन तरंग संचरण की दशा के लंबवत होते हैं, इनकी प्रकृति अनुप्रस्थ होती है। ठीक है, नाभिकीय संलयन क्या होता है, देखिए जब अति उच्च दाब तथा उच्च ताप पर दो हल्के नाभिक परस्पर संयुक्त होकर एक भारी नाभिक बनाते हैं तो इस प्रक्रिया को नाभिकीय संलयन कहते हैं। इस नाभिकीय संलयन प्रक्रिया में द्रव्यमान की क्षति होती है तो ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, जो ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। ठीक है, नाभिकीय संलयन। नाभिकीय बल क्या होता है, देखिए परमाणु के नाभिक में धनावेशित तथा धनावेशित कण होते हैं जो प्रोटॉन होते हैं, और ऋणावेशित कण जो होते हैं, सॉरी जो अनावेशित जिनमें कोई आवेश नहीं होता है वो होते हैं आपके न्यूट्रॉन। एक अत्यंत सूक्ष्म स्थान यानी दस की घात माइनस पंद्रह की कोटि इतने सूक्ष्म स्थान में एक साथ रहते हैं। अतः नाभिक के भीतर इन कणों यानी इन कणों को क्या बोलेंगे, दोनों को न्यूक्लियॉन बोलेंगे। न्यूक्लियॉनों के मध्य लगने वाले बल, मतलब ऐसे बल लगने चाहिए जो इन्हें परस्पर बांध रखे, इन बलों को नाभिकीय बल कहते हैं। ठीक है, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन इनको जो बांध के रखने वाले जो बल हैं वो होते हैं अपने नाभिकीय बल। गॉस की प्रमेय लिखिए, सिद्ध कीजिए। देखिए गॉस की प्रमेय है, वायु निर्वात में किसी विद्युत क्षेत्र में स्थित किसी भी प्रकार के बंद पृष्ठ, बंद बक बंद पृष्ठ से होकर लंबित गुजरने वाली विद्युत क्षेत्र रेखाओं की संपूर्ण संख्या विद्युत फ्लक्स होती है और बंद पृष्ठ के अंदर उपस्थित कुल आवेश का ई अपॉन एप्सिलॉन गुना होता है, ठीक है। तो गॉस की प्रमेय सिद्ध करने के लिए आएगी तो अलग नंबर में आएगी, तो वो मैं अलग से आपको कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है। स्व प्रेरण क्या होता है, देखिए जब किसी कुंडली में बहने वाली विद्युत धारा के मान में परिवर्तन किया जाता है तो उस कुंडली से बंद, उस कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स का परिवर्तन होता है, फलस्वरूप उस कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न हो जाती है। इस घटना को स्व प्रेरण कहते हैं। क्यू गुणांक क्या है, इसके लिए सूत्र देखिए, एलसीआर परिपथ में अनुनाद उस समय तीक्ष्ण होता है जब अनुनादी आवृत्ति के प्रत्येक ओर आवृत्ति के मान में सूक्ष्म परिवर्तन करने पर धारा के मान में अधिक कमी हो जाती है। अनुनाद की तीक्ष्णता का निर्धारण एक विमाहीन राशि के द्वारा किया जाता है जिसे क्यू गुणांक कहते हैं। क्यू गुणांक का फॉर्मूला यहाँ से देख सकते हैं। अब अगला देखिए, हाइड्रोजन परमाणु के लाइमन सॉरी लाइन स्पेक्ट्रम में उपस्थित श्रेणी स्पेक्ट्रम श्रेणियों को लिखना है। पांच स्पेक्ट्रम श्रेणी होती हैं, आप बनाते हैं जब लाइमन, बामर, पाशन, ब्रैकेट, फुंड, ये श्रेणियाँ बनाते हैं ना आप लोग ऐसे करके। तो ये जो श्रेणियाँ हैं पांचों याद रखिएगा आप लोग, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। हाइड्रोजन परमाणु के लाइन स्पेक्ट्रम में ये श्रेणियाँ होती हैं, लाइमन होती है, बामर होती है, पाशन होती है, ब्रैकेट होती है, फुंड होती है, ठीक है। परावर्तन के नियम देखिए, परावर्तन के नियम, आपतन कोण सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है। आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु, आपतन बिंदु पर अभिलंब सदैव एक ही तल में होते हैं, ठीक है, ठीक है, ऐसे बनाते हैं ना, आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब एक ही तल में होते हैं। संयोगी में फोकस कैसे कहते हैं, देखिए गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष पर बिंदुओं के ऐसे जोड़े होते हैं जो कि वस्तु को एक बिंदु पर रखने पर उसका प्रतिबिंब दूसरे बिंदु पर बनता है तथा वस्तु के दूसरे बिंदु पर रखने का उसका प्रतिबिंब पहले बिंदु पर बनता है, तो बिंदु के ऐसे जोड़ों को संयुग्मी फोकस कहते हैं। चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेशित कण की चाल नहीं बदलती, क्यों? चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेशित कण की चाल नहीं बदलती क्योंकि आवेश पर चुंबकीय बल सदैव कण के वेग की दिशा में लंबवत होता है। चल कुंडली धारामापी की विशेषता, चल कुंडली धारामापी को किसी भी स्थिति में रखा जा सकता है, इस पर बाहरी चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। उसके बाद देखिए किसी बिंदु पर विद्युत विभव की परिभाषा लिखना है। विद्युत विभव एकांक, विद्युत विभव एकांक धन आवेश को अनंत से, देखिए इसमें देखिए विद्युत विभव एकांक धन आवेश को अनंत से क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में किए गए कार्य का परीक्षण आवेश के मान की निष्पत्ति के बराबर होता है, ठीक है। इसे क्यू नोट, यदि क्यू नोट आवेश को अनंत से उस बिंदु तक लाने में किया गया कार्य डब्लू है तो विद्युत विभव क्या हो जाएगा, डब्लू अपॉन क्यू नोट हो जाएगा, क्यू नोट वोल्ट, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला हो जाएगा। उसके बाद देखिए आवेश संरक्षण का नियम क्या होता है, देखिए किसी विलगित निकाय यानी आइसोलेटेड सिस्टम में ना तो आवेश को उत्पन्न किया जा सकता है यानी ना ही बनाया जा सकता है ना ही उसको नष्ट किया जा सकता है, यह आवेश के संरक्षण का नियम होता है, ठीक है। जैसे कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ने पर जितना आवेश कांच की छड़ पर उत्पन्न होता है उतना ही आवेश रेशम की, रेशम के कपड़े पर भी उत्पन्न होता है, यानी दोनों पर उत्पन्न होता है।
समस्थानिक किसे कहते हैं? देखिए समस्थानिक संभारक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक ही तत्व के ऐसे परमाणु जिनके नाभिकों में प्रोटॉन की संख्या समान होती है तथा न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है, समस्थानिक कहलाते हैं। प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम ये समस्थानिक होते हैं, हाइड्रोजन के समस्थानिक हैं, ठीक ठीक है। समभारक क्या होते हैं? विभिन्न तत्वों के ऐसे परमाणु जिनके जिनके नाभिकों में प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन की संख्या अलग अलग होती है, लेकिन न्यूक्लियॉनों की संख्या समान होती है, क्या होते हैं? समभारक होते हैं। उदाहरण देखिए, एटीन ए आर फोर्टी, ये ए आर मतलब ऑर्गन, फोर्टी इसका परमाणु भार है, इसका परमाणु क्रमांक है, ये पोटेशियम का परमाणु भार है, इसका क्रमांक है, ठीक है, ये आपका कैल्शियम हो जाएगा। उसके बाद निरोधी संस्तब्ध विभव किसे कहते हैं? निरोधी विभव, देखिए संग्राहक प्लेट यानी एनोड एक वह ऋणात्मक विभव जिस पर प्रकाश विद्युत धारा का मान शून्य होता है, निरोधी विभव या संस्तब्ध विभव कहलाता है, ठीक है। निरोधी विभव पर आपतित प्रकाश की तीव्रता का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है तथा आवृत्ति बढ़ाने पर बढ़ जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया आपके सामने, कोहरे के संकेत के रूप में किन तरंगों का उपयोग किया जाता है किया जाता है और क्यों किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपका। देखिए कोहरे के संकेत के रूप में अवरक्त तरंगों का प्रयोग किया जाता है क्योंकि इनकी तरंग दैर्ध्य जो होती है लैम्बडा वो बहुत ही अधिक होती है, जिससे इनका प्रकीर्णन बहुत ही कम होता है, ठीक है। प्रकीर्णन कम होगा तो धुंध और कोहरे में भी ये लंबी दूरी तय कर पाएंगे, ठीक है। विद्युत चुम्बकीय तरंगों की विशेषता लिखनी है कोई दो। देखिए इन तरंगों में विद्युत चुम्बकीय क्षेत्रों की दोलनों की दिशा तरंग संचरण की दिशा के लंबवत होती है और ये तरंगें जो है अनुप्रस्थ होती हैं। तो ये आप दो अंतर सॉरी दो आप इनके विशेषता लिख सकते हैं। द्रव्य तरंगों की कोई दो विशेषता है। द्रव्य तरंग प्रत्येक गतिशील कण से संबद्ध होती है, द्रव्य तरंगें विद्युत चुम्बकीय तरंगें नहीं होती हैं। उसके बाद कार्यफलन या दहलीय ऊर्जा क्या होती है? तो देखिए कार्यफलन क्या होता है, किसी धातु के अंदर से मुक्त इलेक्ट्रॉन को तल तक लाने में वह ऊर्जा को उस धातु का कार्यफलन या दहलीय ऊर्जा कहते हैं। कार्यफलन किसी धातु विशेष का गुण होता है, विभिन्न धातुओं के लिए इसका मान अलग अलग होता है, इसे फाई से दर्शाते हैं। ये वर्क फंक्शन होता है कार्यफलन। तो देखिए कोई धातु है, उसको इलेक्ट्रॉन उसके अंदर है, उसको यहाँ तक लाने में जो हम ऊर्जा देते हैं वो हमारा कार्यफलन होता है, ठीक है। तल तक लाने में कार्यफलन का सूत्र हो जाएगा H mu naught equal to H C by lambda. यहाँ पर एच प्लांक नियतांक है, सी स्पीड ऑफ लाइट है तीन गुण दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड, और लैम्डा नॉट यहाँ पर तरंग दैर्ध्य हो जाएगी, ठीक है। तो ये आप कार्यफलन का सूत्र देख सकते हैं। बोर मॉडल के अभिगृहीत देखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया, ये हंड्रेड परसेंट आप लोग लगा लीजिए इसको, हंड्रेड परसेंट लग रहा है मुझे कि आएगा, ये चांसेस भी इसके हायर हैं। बोर के परमाणु मॉडल की मुख्य अभिगृहीत या अभिकल्पना देखिए, इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में घूम सकता है जिनमें नाभिक के बढ़ता उनके कोणीय संवेग का मान एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होता है, ठीक है। और दूसरा है, यदि इलेक्ट्रॉन की कक्षा से एन बी कक्षा से पी कक्षा में जाता है इलेक्ट्रॉन, एन बी कक्षा से पी कक्षा में जाता है, जहाँ एन बड़ी है कक्षा पी से, तो उत्सर्जित विकिरण की आवृत्ति म्यू का मान इस समीकरण द्वारा प्रदर्शित होता है, E N minus E P equal to H mu, ठीक है। एच प्लांक नियतांक है, म्यू आपका ये आवृत्ति हो जाएगी।
जहाँ ई एन ई पी क्रमशः एन बी एन बी व पी कक्षा में घूमने वाले इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा है, इस समीकरण को बोर का आवृत्ति प्रतिबंध भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दो, दो नंबर के हिसाब से ये वाला भी, तापानिक उत्सर्जन क्या होता है? तो वह प्रक्रिया जिसमें किसी धातु को गर्म करने पर उसकी सतह से मुक्त इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं, तापानिक उत्सर्जन कहलाता है। तापानिक उत्सर्जन के लिए प्रयुक्त धातु का गलनांक उच्च तथा कार्यफलन निम्न होना चाहिए, ठीक है। कोई भी धातु है उसको अपन ताप देंगे तो उसके इलेक्ट्रॉन उसके सतह तक पहुंच जाएंगे, तो सतह तक पहुंचने के लिए, ठीक है, सतह तक ये पहुंच जाते हैं तो यही तापानिक उत्सर्जन होता है। देहली आवृत्ति क्या है? देखिए किसी धातु के तल के लिए आपतित प्रकाश की न्यूनतम आवृत्ति, जिससे कम आवृत्ति के प्रकाश से उस धातु के तल, तल से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं होते हैं, और चाहे प्रकाश की तीव्रता कुछ भी हो, देहली आवृत्ति कहलाती है। यानी कि एक निश्चित आवृत्ति हमें चाहिए होती है, ठीक है, निश्चित आवृत्ति जरूरी होती है किसी भी धातु से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करने के लिए, और जब वो जितनी चाहिए है उससे कम यदि आवृत्ति देते हैं तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित नहीं होंगे, चाहे प्रकाश की तीव्रता आप कितनी ही बढ़ा दो, इंटेंसिटी ऑफ लाइट कितनी भी बढ़ा दो, नहीं होगा। हमें फ्रिक्वेंसी बढ़ानी नहीं पड़ेगी, और फ्रिक्वेंसी जितनी निश्चित होती है वो हमारी देहली आवृत्ति है, ठीक है, तो उसके लिए जितनी ज़रूरी है उत्सर्जन के लिए। फोटोन कैसे कहते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए फोटोन ऊर्जा का एक बंडल या क्वांटा है जो विकिरण के स्रोत से उत्सर्जित होता है, ठीक है, तथा प्रकाश के वेग से सीधी रेखा में गमन करता है। इस प्रकार क्वांटम सिद्धांत के अनुसार विकिरण छोटे छोटे बंडलों, विकिरण के, विकिरण ऊर्जा के छोटे छोटे बंडलों को हम फोटोन कहते हैं। फोटोन की ऊर्जा E equal to H mu equal to H C by lambda तथा फोटोन का संवेग एच म्यू बाई सी होता है। प्रकाश विद्युत प्रभाव के दो नियम लिखिए। देखिए किसी धातु सतह से प्रकाश इलेक्ट्रॉन उत्सर्जन की दर आपतित प्रकाश की तीव्रता के अनुक्रमानुपाती होती है। प्रकाश इलेक्ट्रॉन की अधिकतम गतिज ऊर्जा आपतित प्रकाश की आवृत्ति के अनुक्रमानुपाती होती है, ठीक है। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव के दो नियम हो जाएंगे। द्रव्य तरंगें क्या हैं? डी ब्रोगली तरंगें, समीकरण लिखने हैं। प्रत्येक गतिशील कण के साथ तरंग संलग्न रहती है, इस तरंग को डी ब्रोगली तरंग कहते हैं, ठीक है। समीकरण इसका देख सकते हैं, lambda equal to H upon M V, इसको डी ब्रोगली तरंग समीकरण कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, लास्ट प्रश्न हमारा है, प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है? आइंस्टाइन का प्रकाश विद्युत समीकरण लिखिए। देखिए प्रकाश विद्युत समीकरण क्या है, प्रभाव क्या है? किसी धातु पर पराबैंगनी या उससे कम तरंग दैर्ध्य का दृश्य प्रकाश अथवा अन्य किसी प्रकार के प्रकाश को अन्य प्रकार के विद्युत चुम्बकीय विकिरण आपतित होने पर इलेक्ट्रॉन के उत्सर्जन की घटना होती है, प्रकाश विद्युत प्रभाव, ठीक है, वही है। इस पर अपन को प्रकाश को डालना है जिससे इसके इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होंगे, तो ये घटना होती है फोटो इलेक्ट्रिक, क्योंकि प्रकाश के कारण इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहे हैं तो इसलिए फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट इसको हम बोलते हैं, ठीक है। प्रकाश विद्युत प्रभाव, आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण क्या होता है? एक बटे दो M V square equal to H mu minus phi, जहाँ एम इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है, we electron का वेग है, एच प्लांक नियतांक है और म्यू यहाँ पर आपतित प्रकाश की आवृत्ति है और फाई यहाँ पर धातु का कार्यफलन है। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। <clears throat> Thanks for watching. और सभी वीडियोस देखने के लिए चैनल को विजिट कर सकते हैं, प्लेलिस्ट पर जा सकते हैं। साथ ही पीडीएफ डाउनलोड करना है तो Website पर जाइए, jankari teach dot com, और Telegram को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आप Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.